माख पूर्णिमा की मौके पर देश फर्मेश रथालों ने पवित्र नदियों में आस्था की दुख्य लगाए एज़ोरान प्रयाग्राज से लेकर मत्रा, वारनसी, हरी द्वार तक भक्त और उसकी भक्ती का भव्य नसारा तेखने को पिला माख पूर्णिमा के मौके पर गंगा, यमना और दूसरी तमाम नदियों पर आज मानो श्रधालों का सहलाब उमर पड़ा सुबा सुबा पवित्र नदियों में श्रधालों ने मानो आस्था की दुख्य लगाए लेकिन इसी दोरान प्रियागराज और मथुरा जैसी कुछ जगों पर आस्मान में अचानक हेलिकॉप्टरों की उडान ने सब को चौका दिया जब तक श्रधालों समझ पाते उन पर फूलों की वर्षा होने लगे श्रधालों के लिए तो ये बिन मांगी मुराद पूरी होने जैसी थी पूरा वातावरन मानो गुलाब और गेंदे की फूल की सुगंद से महक उठा गंगा और यमुना के पवित्र लहरों पर फूलों की पंखुणियां अट खेलिया करने लगे श्रधालों की खुशियों को जैसे पंख लगा दिये ये प्रियागराज की तस्वीरे हैं यहाम संगम किनारे आस्था और विश्वास का संगम देखने को मिला यहां माग पूरनिमा के दिन ही माग मेला या कहे तो एक महीने का कलपवास भी संपन्ध हो गया इस दोरान यहां आसमान से हेलिकॉप्टर के जरीए पुश्प वर्सा कराई गए माग पूर्णिमा पर मतुरा के वरिंदावन में वैशनौफ कुम्भ मेले के मौके पर आज पहला शाहिस नान करने के लिए साधूस संतो और अखाडों की शोभाय आत्रा निपी यहां भी यमुना किनारे श्रद्धालों की भारी भीड पवित्र नदी में डुक्की लगा रही थी तब ही आसमान से हेलिकॉप्टर के जरीए फूल बरसाया गया वारार्सी में भी माग पूर्णिमा पर गंगा स्नान का काफी महत्व है भक्तों ने यहां गंगा स्नान कर दान और ध्यान के साथ दीपदान भी किया माग पूर्णिमा पर हरी द्वार में हर की पॉड़ी पर शर्थालों ने गंगा में डुक्की लगाई वैसे भी हां कुम के मौके पर इसकी एहमियत और बढ़ गई धार्मिक मानिता के मुताविक माग पूर्णिमा के दिन देउता भी स्नान करने प्रयाग राज आते हैं मानिता है कि इस दिन संगम में स्नान करने से पापो का नाश और मोक्ष की प्राप्ती होती है माननेता ये भी है कि भगवान विश्णू मागपुर्णिमा के मौके पर गंगा जल में निवास करते हैं कहते हैं कि मागपुर्णिमा के दिन नदी में सनान कर दान करने से 32 गुणाफ़ फल मिलता है भाराल मार्ग पर्णिमा पर देश भर में जगा जगा शर्थालों ने आस्था की डुपकी लगाई और महौल ऐसा जैसे सभी भक्ति की भावना में बहे जा रहा बिरो रिपोर्ट एवीपी गंगा